ओम श्यान्तियम् ओम श्यान्तियम् ओम श्यान्तियम् हम सभी ब्रह्मन कुल भुष्णों को इस जीवन में योग का सर्व स्रेष्ट आनंद प्राप्त करना है इसके लिए अपने को खुसी और नसे में रखना परम आवश्चक होता है हम जरा विचार करें इस जनम में हमने इन आखो से क्या क्या देखा भगवान को इस धरा पर उतरते हुए देखा उसको महवाक्य उच्चारन करते हुए देखा शत्त गीता ज्यान सुनाते देखा देखाई नहीं हमने स्वयम सम्मुक बैट कर उसके द्वारा सुना आत्माओं में शक्तियां भरते हुए देखा, सबका संगार करते हुए देखा, निहाल हुगे हम, हमारी आखे भी त्रप्त हो गई, इस खुसी और नसे में, हम अपने जीवन को आनंदित करें, चारो युगों में जो नहीं देखा गया, वो हमने संतिम जनम में देखा, हमें स प्राप्त हुआ, हमें तीनों लोक और तीनों कालों का ज्यान प्राप्त हो गया, हम बहुत भग्यवान हैं, इस नसे में रहने से, हमारी बुद्धी बहुत अच्छी एकागर होगी, और हम योग-युक्त सहज रह सकेंगे, योग-युक्त वो नहीं रह पाते हैं, जो सारा इन बातों में बहुत रहते हैं, मात्र शक्ति विशेश रूप से बातों में बहुत समय लगाती है, जो बातों में हैं, जहां बाते हैं, वहां बाप नहीं रह सकता, क्योंकि बुद्धी उन बातों के चिंतन से भरी रहती है, उसमें इस्थान ही नहीं बचता, जिसमें बातों से स्वयम को मुक्त करें। दूसरी बात। महो ममता ये बहुत बड़ी माया संसार में च्छाई हुई है। इसमें सभी मनुस लिप्त हो गए है। किसी को अपने धन संपदा से आ सकती है, ममत्व है। तो किसी को मनुस्यों में, बच्चों में, पोत्रों में, धोत्रों में बहुत महों से पैदा हो गया है। ये महों ने सता रहा है। ये महों उन्हें दुखी कर रहा है। ये महों जैसे मीठा जहर बन गया है। ये ऐसी ची चुड़वाया है। कि महों छोड़ने हैं। बच्चों की पालना कैसे करेंगे। उन्हें पता ही नहीं कि महों और निर्मल प्यार अलग-अलग होता है। आत्मिक सने अलग है और ये देईक महों अलग है। महों का नाता देह से, प्यार का नाता आत्मा से होता है। तो सभी जो निर्मो ही बनना चाहते हैं, उन्हें आत्मिक प्रेम धारन करना होगा, इसके लिए साथ साथ आत्मिक द्रस्टी का अभ्यास करना होगा, आप जिन से भी आपको मोह हैं, आपके बच्चे हैं, उनके बच्चे हैं, उन सभी के लिए ये द्रस्टी रखो, ये सब अब इसंतिम जनम में हमारे पास आई हैं, इससे पूरु जनम में किसी और परिवार में थी, इससे अगले जनम में किसी और परिवार में होंगी, अब हम इनके मात्पिता हैं, अगले और पिछले जनम में कोई और रहे हैं, तो इस तरह हमारा आत्मिक भाव बढ़ता जाएग और बहुत अच्छी अनुभूती होगी निर्मोही होने की, दिर्मोही तो बनना है, चाहे प्यार से बन जाएं, चाहे फिर सजा का कर बनें, अभी निर्मोही बनेंगे, तो जीवन का सुक मिलेगा, दुख समाप्त हो जाएगा, दुसरों को भी सुक माट सकेंगे, और योग युक्तोने में बहुत मदद मिलेगी तो आज सारा दिन सभी को आत्मिक द्रस्टी से देखते हुए उन्हें स्रेष्ट वाइब्रेशन से देंगे मैं विश्व कल्यान कारी हूँ, पूरवज हूँ इस स्वमान को याद करते हुए सब को आत्मा देखेंगे, घंटे में एक बार अवश्च करेंगे और मुझा आत्मा से किर्णे निकल कर इन सब आत्मा उपर पड़ रही हैं ये बहुत सुंदर अभ्यास करेंगे, ये बहुत सुखदा ही अभ्यास होगा इससे चित को जैन मिलेगी, मने कागर होगा आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम चैन्पी